हेलो दोस्तों, welcome to the YouTube channel and मेरा नाम है Deependra Shaktawat. आज के इस वीडियो के अंदर हम हमारी जो हमने प्लेलिस्ट क्रिएट कर रखी है, हमने जो सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है Tier4 के लिए, उसका Practice Set नंबर 8 है और इसके ऊपर हम MS Excel के ऊपर आज वर्क करने वाले हैं। ठीक है, सो आपके सामने जो एक्सरसाइज है वो आपके सामने है। ठीक है, ये एक बुक का मैंने फ़ोटो खींच के आपके यहाँ पर लिखा आपके सामने रखा है। ये सारे इंस्ट्रक्शंस है और आपको ये चीज़ बनानी है। ठीक है, आपके सामने रिक्रूटमेंट ईयर्स दिए रखे हैं और year wise vacancy of SSC CGL और IBPS PO examination का एक ये मॉड्यूल क्रिएट करना है आपके MS Excel के ऊपर। ठीक है, आपकी ये एक Practice Set है, आपको अच्छे से इसके ऊपर प्रैक्टिस करनी है और इसके कुछ जो गिवन इंस्ट्रक्शंस है ये आपके सामने है। प्लीज़ इनका एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना मोबाइल के अंदर इन दोनों का, ताकि आपको बार-बार पेज पलटने की या चेंज करने की ज़रूरत ना पड़े। आप मोबाइल में देखकर अपने लैपटॉप के अंदर या अपने पर्सनल कंप्यूटर के अंदर आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करने से पहले MS Excel के ऊपर, सो सबसे पहले हम MS Excel के ऊपर गए और जैसा कि आपको इंस्ट्रक्शंस में गिवन था, ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, सारे के सारे जो फॉन्ट्स हैं वो कैलिब्री के अंदर रखने हैं। आपको यहाँ से ये वाला जो बटन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर ऑलरेडी आपका कैलिब्री, तो आप यहाँ पे अपना जो दे, अगर कुछ और दे रखा है तो आप उसको सिलेक्ट कर लेना और इसकी जो साइज़ है वो आपको 12 रखनी है ऑलमोस्ट सारी टेक्स्ट की। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले ब्लॉक से। ठीक है, और सबसे पहला ब्लॉक है जो कि आपको अपना नेम डालना है, NAME, और आप यहाँ पर मैं अपना नाम डाल सकता हूँ। ठीक है, उससे पहले एक चीज़ और देख सकते हो कि आप इनकी जो साइजेज हैं ये थोड़ी सी बड़ी कर लेना, क्योंकि पहला ब्लॉक थोड़ा सा बड़ा है, ये सेकंड भी थोड़ा बड़ा है, सो ताकि आपको टाइप करने में प्रॉब्लम ना हो। और ये आपको जाना है टोटल ई तक जाना है। ठीक है, सो यहाँ तक जाने के बाद आपकी काफ़ी अच्छी आ, इसकी कॉलम की लेंथ हो गई है। मैंने अपना नाम डाल दिया यहाँ पर, दैट इज़ Deependra, ओके। और सेकंड में मुझे अपना यहाँ पर डाल देना है roll number, okay, so it will be roll number, let's suppose my roll number is 1 2 3 4 5 6 and 7 8 9, okay. So ये हो गया। थर्ड वाली लाइन आपको खाली छोड़नी है, फोर्थ वाली रो के अंदर आपको हेडिंग देनी है। सो हेडिंग से पहले आपको ये करना होगा, आपको इसको uh, सबको सेलेक्ट करना है और आपको मर्ज एंड सेंटर करना है, ओके, ताकि आपकी पूरी पूरी टेक्स्ट यहाँ पर कंप्लीट आ जाए। और आपको यहाँ पर टाइप कर देना है जो आपको गिवन है, year wise vacancies, okay, of SSC CGL and IBPS PO, okay, examination. So यहाँ पर ये भी कैपिटल में, तो इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना, छोटी-छोटी मिस्टेक्स काफ़ी कभी कभी नंबर कट जाते हैं इन चीज़ों को लेकर। एग्जामिनेशन ओके अब आपको ये पूरा पूरा सिलेक्ट करना है, ठीक है। आपको इसको बोल्ड करना है, इसकी जो साइज़ है वो भी आपको बढ़ानी है, 14 करनी है और इसको आपको अंडरलाइन भी करना है, ठीक है। सो ये आपका कंप्लीट हो चुका है जो आपको गिवन था। इसके बाद में जो ये आपका फिफ्थ वाला है, इसके अंदर आपको थोड़ी सी इसकी विड्थ क्रिएट करनी है, ठीक है, ताकि आपकी जो टेक्स्ट है वो कंप्लीट हो जाए, ठीक है। ये आपका कैपिटल में आएगा, सो रिक्रूटमेंट ईयर, ओके। आपको इसको ये देखो आपके सेल से बाहर जा रहा है, तो आपको इसको फिक्स करने के लिए आपको रैप टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, जो कि आपका आ, पूरा एक ही सेल में आ जाएगा। अब देखो ये ईयर यहाँ आ रहा है, लेकिन हमें इसका अलाइनमेंट अलग दे रखा है, वो यहाँ आना चाहिए। तो आ, मैं इसको क्लिक करूँगा तो ये अलाइनमेंट इसका ठीक हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पर मुझे SSC CGL डालना है, SSC CGL, SSC CGL, okay. और आ, इस इन सभी का ऑलमोस्ट अलाइनमेंट हमें ऊपर ही रखना है, ठीक है। आ, आप इनको ऊपर ले लेना और इनको इस साइड में ले लेना, क्योंकि ये यहीं पे दे रखा है। सो, अब मैं डाल देता हूँ यहाँ I B P S P O and next के अंदर टोटल वैकेंसीज, ओके। और आ, इसका जो नेक्स्ट होगा वो आएगा आपका average vacancies, average vacancies. So ये आपका कंप्लीट आ चुका है यहाँ पर, ठीक है। आ, इसकी थोड़ी सी आप लेंथ और बढ़ा देना, इसकी भी थोड़ी सी लेंथ और बढ़ा देना, ओके। सो ये कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद हम हमारी जो डाटा एंट्री है हम उसके ऊपर काम करेंगे। सो सबसे पहले आपको लिखना है दो हज़ार बारह से शुरू करना है, टू दो हज़ार बारह से आपको लिखना है, ठीक है। ये देखो ये भी अलाइन बिल्कुल सही हो चुका है, टू ज़ीरो वन थ्री, फिर two zero one four, two zero one five, two zero one six, two zero one seven, okay. ऐसे करके आपको टू थाउजेंड एंड एटीन तक जाना है, नाइनटीन तक जाना है, ओके। सो ये कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आपको इनकी वैकेंसीज डालनी है, आपको एंट्री फिलअप करनी है, बिल्कुल मिस्टेक मत करना। One six one one four, okay, one double five four nine और eight five six one, one zero double six और double six one, okay. And इसके बाद में eight one two zero, double one two seven one and eight five एट टू, ये हो गया आपका सी जी एल के लिए। अब नेक्स्ट है आपका बाईस हज़ार, ओके, नेक्स्ट है आपका two one six eight zero, फिर नेक्स्ट है one six seven two one, okay, और नेक्स्ट है <clears throat> one two four three four double eight double two, okay, three five six two, okay, और four two five two, and last है फोर डबल थ्री और सिक्स। ये आपकी सारी की सारी एंट्रीज हो चुकी है। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको टोटल वैकेंसीज कितनी है 2012 के अंदर SSC CGL और I B P S P O की, तो आप क्या कर सकते हो, इन दोनों को प्लस कर सकते हो, ठीक है। आ, वो कैसे करोगे आप, इक्वल्स का साइन लगाना है आपको, ठीक है, और आपको जैसे आपने इस पर क्लिक कर दिया तो ये आपका कंप्लीट हो चुका। अब यहाँ पे आपको प्लस का साइन लगाना है, फिर आप वापस से इसको क्लिक कर देना, सो ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा। एंटर करना और ये आपका आंसर आ जाएगा। ओके, सो आप क्या कर सकते हो, इस वाले सेल के अंदर इसका फॉर्मूला लगा हुआ है एडिशन का, तो आप इस फॉर्मूले को स्ट्रेच कर सकते हो नीचे तक और ये सारी की सारी आपकी टोटल वैकेंसीज आ जाएगी। अब आप ये देख सकते हो कि आपका ये जो टोटल वैकेंसीज है और यहाँ पर आपको चाहिए एवरेज वैकेंसी की, इन दोनों की मिलाकर एवरेज क्या होगा, तो आपको पता है कि हम इसको और इसको सम करेंगे, डिवाइडेड बाय टू करेंगे तो हमारे पास सम आ जाएगा। तो हम डायरेक्ट ये बोल सकते हैं कि जो ये टोटल वैकेंसी अगर हम इसी को सीधा टू से डिवाइड करें तो हमारे पास एवरेज आ जाएगा। तो इक्वल्स टू का साइन लगा देना आपको और ये वाला जो ब्लॉक है इस पर क्लिक कर देना है और इसके बाद में डिवाइडेड बाय टू कर देना, तो आपके पास में आंसर आ जाएगा। सिंस आपको यहाँ पे अगर पॉइंट नहीं चाहिए हो तो आप इस पॉइंट को हटा भी सकते हो, ठीक है, और पॉइंट चाहिए हो तो आप पॉइंट ले भी सकते हो, ठीक है। सो लेट्स सपोज हमें पॉइंट नहीं चाहिए तो हमने ये फॉर्मूला यहाँ इंप्लीमेंट कर दिया, हमारे पास एवरेज वैकेंसीज आ गई, ठीक है। सो, यहाँ पर इस वाले सेल के अंदर हमने फॉर्मूला लगा रखा, अगर मैं इसी सेल को स्ट्रेच कर लेता हूँ तो मेरे पास ये सारी की सारी एवरेज वैकेंसीज आ जाएगी, ठीक है। अब इसके अलावा <clears throat> आपको ये सारी की सारी जो टेबल दे रखी है, इस टेबल को आपको एक बॉक्स के अंदर आपको बॉर्डर देना है। सो आपने इसको पूरे को सिलेक्ट करना है, ये वाला जो ऑप्शन है आपकी फॉन्ट के नीचे उस पर जाना है आपको और आपको ऑल बॉर्डर्स कर देना है। सो ये आपका पूरी तरह से बॉर्डर पर आ जाएगा, ठीक है, और आप इस चीज़ को ठीक कर सकते हो। ओके, सो ये आपका नेम हो गया, रोल नंबर हो गया, ये सब कुछ आपका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब इसके अलावा आपको यहाँ पर गिवन है कि आपको हेडर और फुटर भी ऐड करना है, ठीक है। सो हेडर और फुटर के लिए हम इंसर्ट के अंदर जाएंगे, ओके, एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा है हेडर एंड फुटर का, आप यहाँ चले गए, ठीक है। सो ये आपका हेडर है, यहाँ पर आपको फाइल पाथ के लिए बोला है तो फाइल पाथ लगा देना, यहाँ पर आपको टाइम के लिए बोला तो आप टाइम लगा देना, यहाँ पर आपको डेट के लिए बोला आप ऐसे डेट लगा सकते हो, ठीक है। सो ये आपके पास में सारी की सारी चीज़ें आ चुकी है। <clears throat> और यहाँ पर जैसे कि इन्होंने खाली रखने के लिए बोला है तो आप यहाँ पर टाइम को भी ऐड कर सकते हो। ओके, टाइम, और यहाँ पर आप टाइम हो गया और करंट डेट हो गया, ये दोनों चीज़ें यहाँ पर आ गई। ठीक है, सो अब आप इसको क्या कर सकते हो, आपको इसको फाइल के अंदर जाना है, आपको इसको सेव एज करना है। ठीक है, डेस्कटॉप पर आपको सेल्फ सेव करना है इस चीज़ को, और किस नाम से सेव करना है, सो आपको करना है SSC अंडरस्कोप और आपका जो रोल नंबर है, लेट्स सपोज मेरा one two three four five six seven eight nine था। ठीक है, तो मैंने इस पर क्लिक किया तो मेरा ये सेव हो चुका है। ओके, और इसके बाद आपको क्या करना है, कंट्रोल पी का ऑप्शन होता है एक, ठीक है, कंट्रोल पी, या फिर आप यहाँ फाइल में जाकर आप सीधा प्रिंट भी दे सकते हो। ओके, सो ये आपके सामने आपकी टेबल पूरी तरह से आ चुकी है और आप इस चीज़ को देख सकते हो, आप प्रिंट कर सकते हो। ठीक है, ये बिल्कुल आपका हेडर फुटर आ चुका है, यहाँ पर आपका डेट एंड टाइम आ चुका है, नेम रोल नंबर आ चुका है और ये आपकी पूरी पूरी टेबल कंप्लीट हो चुकी है। सो आपका ये जो पूरी शीट थी आप देख सकते हो, दस मिनट के अंदर मैंने बड़े प्यार से बड़े आराम से आपको एक्सप्लेन करने के साथ में करवा दिया। तो पंद्रह मिनट का आपको एग्जाम के अंदर टाइम मिलता है, बड़े प्यार से आप इस चीज़ को फिनिश कर सकते हो, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और जब आप इसका प्रिंट ले लोगे दोस्तों तो उसके बाद में उसके ऊपर अपना सिग्नेचर, अपना नेम और अपना रोल नंबर लिखना बिल्कुल ना भूलें, ये बेहद इंपॉर्टेंट पार्ट है। ठीक है, <clears throat> सो इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है। तो ये आपकी Practice Set हो गया है आज। सो इसके ऊपर आप अपने पीसी के ऊपर प्रैक्टिस करना और आपको आपकी प्रैक्टिस होएगी तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ठीक है, सो इस वीडियो को यहीं फिनिश करते हैं दोस्तों। I hope ये आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.